So hello guys, welcome to my YouTube channel, Ritik Technical Support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब आप अपने device में applications को डाउनलोड करते हैं लाइक कोई भी APK को डाउनलोड करते हैं और वो APK आपके device में install नहीं होती है तो basically इसका reason क्या है और इसका solution क्या है वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीचीगा बिलके आइकोन को प्रेस कर लेना है जैसे कि आप जो भी आपका APK रहता है यहाँ पर हम देखिए APK पर हम क्लिक करेंगे ठीक है तो जो भी आपका APK रहता है आपको यहाँ पर वो देखना है कि आपको APK install करने में error कुन सा आ रहा है ठीक है जो भी error आपको देखने को मिलता है आप लोग directly उसको YouTube पे सर्च कर लीजेगा आपको हमारे चैनल की वीडियो देखने को मिलेगी क्योंकि APK installation में जो भी आपको कई प्रकार के error आते है उन्टो सारे topics के उपर हमने अपने चैनल पर वीडियो सब्लोट किया है ठीक है और second की जो भी APK आप लोग install करते है install करना चाहते है डाउनलोड की हुई उसमें अधिकतर reason होता है install न होने का वो होता है version का for example जो भी आप लोग device use करते है उसका जो android version है मान के चलिए अभी android 13 चल रहा है वो आपका android version है आपके device का ठीक है अब कोई APK आप लोग ऐसे install कर लेते जो कि वो android 13 पर काम नहीं करती तो वो APK आपके device में install नहीं होगी ठीक है बट हम आपको जो APK प्रिफर करेंगे वो APK तो प्रिफर नहीं करते हम हमेशा यही बोलेंगे कि आपको जो भी applications आप लोग यूज करते है वो आप लोग Google Play Store से ही डाउनलोड करिये ठीक है अब अगर option नहीं है तो आप लोग APK को यूज कर सकते बगी अधिकतर APK इंस्टॉल नहीं होती उसका एक ही reason होता है ज्यादातर की जिसमें वो होता है आपके device का version अगर वो version compatible नहीं है आपके device के लिए तो वो आपके device नहीं इंस्टॉल नहीं होगा तो उसका एक solution best यह रहता है कि आपका जो device का android version है उस version के हिसाब से ही आप APK को डाउनलोड करें देन आप उसे पिना किसी दिकत के इंस्टॉल कर पाएंगे टॉपिक इसकवर मिलते है नेक्स्ट वीडियो में जै मातादी